दोस्तो अगर आप अपने Android फोन पर Windows 10, Windows 8 या फिर Windows 7 इंस्टॉल करना चाहते हैं तो ये वीडियो देखते रहना बहुत अमेजिंग होने वाली है तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि हमें अपने Android फोन पर Windows इंस्टॉल क्यों कर दी है तो इसके बहुत से कारण हो सकते हैं मैंने भी बहुत सोचा पहले चीज़ तो हम फन के ले कर सकते हैं कि Windows चल रही है Android पे तो मतलब अलग है सब के सामने cool rule बन सकते हैं दूसरी चीज़ अगर आप कोई Windows अपरेटिंग सिस्टम अपने PC पे इंस्टॉल करने की सोच रहे हो मालीजे आप 7 यूज़ कर रहे हो और आपको नहीं पता कि Windows 10 कैसे काम करता है बहुत लोग आज भी Windows 7 और Windows 8 यूज़ करते हैं तो उस केस में आप पहले एक Windows 10 की कॉपी अपने Android फोन पे emulate करके इंस्टॉल करके ट्राइ करके चेक कर सकते हैं कि मेरा PC ऐसा काम करेगा Windows 10 इंस्टॉल करने के बाद आप इसी तरीके से Mac OS भी ट्राइ कर सकते हैं मतलब Mac OS अपने Android फोन पर ट्राइ कर सकते हैं सेम मेथट से अगर वो चीज़ भी आपको अगर जानने है इन फ्यूचर में तो उसके लिए भी मैं वीडियो बना दूँँआ आप कमेंट कर देना तो Mac desktop खरीबते हुए भी आपको confusion होती होगी कि भाई मैं Windows से अगर shift करूँआ Mac OS पे तो कैसा रहेगा OS नया ही operating system है बिल्कुल तो उस case में भी आप अपने Android phone पे पहले install करके try कर सकते हैं सारी चीज़े clear हो जाएंगे और आपको एक अच्छा idea लग पाएगा तो वो बहुत बहतर रहता है तो आप अपने Android phone पे easily कोई भी Windows XP 7, 8, 8.1 या even Windows 10 जो latest है तो वो भी आप install कर सकते हैं बहुत ही असानी से तो बि काफी अच्छी rating है और ये बहुत अच्छा emulator है जिससे आपका जो Windows है बहुत अच्छे से काम करेगी इसकी जो performance है वो भी काफी अच्छी है अब आप लोगों को एक official Windows की copy की जरूरत है तो आप लोगों को यहाँ पे Windows XP, Windows 10 जो भी आप लोगे पास पहले से है वो यूज कर सकते हैं और डाउनलोड करने के लिए आप Google पे जाएए वहाँ लिखिए Windows 8 या जो भी आप डाउनलोड करना चाहते हैं for example Windows 10 तो आप directly Microsoft की site पे जाके भी डाउनलोड कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं कोई illegal way नहीं है आप officially Microsoft की site पे जाएए वहाँ Windows 10 चूज कर लीजिए य 32 bit के लिए सेम प्रोसीजर है Windows 10, 8, 7 या Windows XP डाउनलोड करने के लिए जो भी डाउनलोड करनी है Google में उसका नाम लिख लीजिए और डाउनलोड कर लीजिए जब आग एक बार उसे डाउनलोड कर ले तो अपना emulator open कीजिए जो Windows की file है उसे अपने device में डाल लीजिए कहीं प अगर आप Windows XP यूज़ कर रहे हैं अगर आप 7 या फिर Windows 10 की ISO फाइल यूज़ करते हैं तो आप यहाँ पर अपने हिसाब से settings चेक कर सकते हैं यहाँ मैंने RAM 1GB दे रखी है आप देख सकते हैं कि जो मेरी Windows XP होगी वो 1GB RAM के साथ होगी तो आप देख सकते हैं मैंने memory यहाँ प आपको कुछ भी नहीं छेड़ना है ना उसमें बिल्कुल भी changes करने हैं तो जैसा आपको यहाँ पर मिलता है emulator के साथ बिल्कुल आपको वैसे ही रखना है अगर आप चाहें तो खुद यहाँ पर emulator के through download कर सकते हैं ROMS जैसे कि यहाँ पर आप Linux की ROM download कर सकते हैं Tiny code Linux download कर सकते हैं तो आप यहाँ से भी download कर सकते हैं मतलब आप Linux भी यहाँ पर emulator कर सकते हैं उसके बाद आपको start का button पर click करना है और उसके बाद आपकी जो Windows है वो normally start हो जाएगी और boot हो जाएगी मैं आपको एक tip देना चाहूँगा यहाँ पर अगर आप Windows 10 या Windows 8 emulator करना चाहते हैं तो make sure आपका जो android device हो वो बहुत powerful होना चाहिए मतलब एक high end android device होना चाहिए otherwise वो उतने अच्छे से क्या चलेगा ही नहीं Windows 10 वगेरा तो Windows XP और 7 तो चल जाएगा बट 10 और 8 चलाने के लिए आपको एक काफी अच्छे और high end device की जरुरत पड़ेगी बट Windows XP काफी अच्छे से चल कर पा रहा हूं Windows XP के आप देख सकते हैं यहापे all programs में मैं गया हूँ यहापे accessories के option में अगर आप जाके paint वगरा tool भी use कर सकते हैं और काफी अच्छे से use करता है service stop करने के लिए आपको notification sheet पर जागाना है और यहाँ पर बोश इस रणिंग के आगे stop लिखाया उस पर क्लिक करना और आपकी जो emulator है फो stop हो जाएगा तो दोस्तों मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो बहुत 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 पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को like कर देना comment करके बताना अगर आपको macOS install करना अपने android phone पर तो उसकी वीडियो भी मैं जल्दी लेया हूँआ तो बस इतना ही चैनल को ज़रूर subscribe कर देना और वीडियो को like कर देना मेरा नाम है प्रेंच मैं आप सभी को मिलता हूँ next video में तब तक ध्यान रखिया अपना bye bye take care अब आप कर दो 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 कर पर